आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ दही वाले बैंगन की रेस्पी शेयल कर रही हूँ, जो की खाने में काफी स्वाधिस रखता है, हलो एवरीवन मैं हूँ विजया और मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है, ये दही वाले बैंगन में हर तरह का फ्लेवर है, तीखा, खटा, चट पटा, तो इस रेसिपी को एक वजयर से ट्राइ करिएगा, चलिए फिर देखते हैं कि इस तरह से बनाना है, बैंगन की इस रेसिपी को बनानी के लिए, मैंने यहाँ पर एक पाव के लगबग बैंगन लिया है, एक पाव से थोड़ी से जादे हैं, और उनकी दंडियों को मैंने इस तरह से काटके छोटा कर लिया है, और अब इस बैंगन के इस तरह से चार टुकडे कर लेने हैं, इस तरह से पता चल जाएगा कि बैंगन में कीड़े हैं की नहीं, नीचे से बैंगन जुड़ा रहना चाहिए, इस तरह से इसके चार फाक कर लेंगे, और इस तरह से कट करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा नमक लगा लेंगे और सारे बैंगनों को इसी तरह से कट करके और उसमें नमक लगा के रख लेना है अगर आपने पहले से कट करके रख दिया तो वो थोड़े से काले पढ़ जाते हैं इसलिए कट करिए और नमक लगा दीजे इसी तरह से सारे बैंगनों में कट करके और नमक लगाते जाएंगे सारे बैंगलू में नमक लगा के मैंने रेडी कर लिया है अब next step की तरफ चलते हैं तो अभी एक दही का मसाला बना के रेडी करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे इस चम्मच से तीन बड़े चम्मच यहाँ पे दही लिया है और अब इस दही में यह देखे आदा चम्मच धनिया पॉडर एड़ करेंगे 1-4 चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा पॉडर लिया है और बिल्कुल थोड़ा सा कुटी हुई काली मिर्च लिया है और 1-4 चम्मच ही यहाँ पे मैंने हल्दी लिया है इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करके और साइड में रख लेंगे और इसको जुरूर से डालिएगा बहुती टेस्ची सब्जी जो है इसको डालने से बनके त्यार होती है चलिए फिर दही वाले बैंगन को बनाना शुरू करते हैं इस रेसिपी के लिए हमें बैंगनों को फ्राई करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच तेल लिया है और तेल की गरम होने के बाद इसमें हम नमक लगे हुए बैंगनों को एड़ कर देंगे और इनको हलके हाथ से चलाते वे उलट प्राई कर लेना है और यह यहाँ पे हमारे बैंगन जो है वो फ्राई हो गए है तो इनको निकाल लेंगे और इसमें जो राई, जीरा और पजफोरन लिया है सबका एक एक चूटकी लिया है और यहाँ पे हमारे मसाले जो है वो क्रैकल होने शुरू हो गये है तो अब इसमें बारी कटा हुआ अधरक एड़ कर देंगे और इसी की साथ यह बारी कटा हुआ लसन भी आड़ कर देंगे पान से छे क प्याज को मैंने लंबाई में चॉप कर लिया है वो एड़ कर देंगे इसी के साथ 8-10 पत्ते करी पत्ते के भी आड़ कर देंगे करी पत्ता एड़ कर देंगे एक बहुत ही अच्छा सफ लेवर आजाएगा इस सब्ची को प्याज में हलका सा इसे-देंगे अध्रक लासन का मसाला लिया था उसको भी आड़ कर देंगे एक से दो मिनट के लिए इन मसालों को भूल लेंगे जिससे इनका raw smell जो है वो खतम हो जाए दो-ती मिनट के लिए मैंने इस मसाले को fry कर लिया है और अभी मैंने gas को off कर दिया है और अब इसमें यह दही वाला मसाला एड़ कर देंगे जो हमने पहले तियार करके रखा था तो अभी गयास को फिर से ओन कर लेंगे और flame को slow कर लेना है और लगातार चलाते हुए इस मसाले को भूल लेना है वैसे तो हमने आटा डाला है तो यह दही जो है वो फट भी नहीं है लेकिन फिर भी precaution के लिए इसको लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और जब तक मसाले में एक बॉयल नहीं आ जाता तब तक इसी तरह से इसको भून लेंगे और यह दिखे यहाँ पे हमारा मसाला जो है बिलकुल अच्छे से फ्राइ हो गया है चारा तरफ से ओल जो है वो सेपरेट होना शुरू हो गया है तो अभी इसी के कार्डिंग नमक काड़ कर देंगे के टीकि घ्रेवई में हमने नमक नहीं आड किया तो घ्रका सा शानमक व्लं लगाया था तो अभी टेस्ट को रिलंस करते हैं इसमें नमक कर देंगे इसी स्टेज पे यहां पे यह वनफो चमच कसूरी मेथी और एक पींच यहां पे मैंने गरम मसाला लिया है उसको भी आज कर देंगे कसूरी मेथी को मैंने हलकल सा गरम करके रखा हुआ है एक बार सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी इसमें ढगा के जब तक हमारे बैं जो है वह बनके रडी हो गए है तो भी गैस को आफ कर देंगे और यह दिखे यहां पे बैंगन जो है वो परफेक्टली कोख हो गए है तो अभी इन्हें सर्विंग जैस में निकाल लेंगे देखने से ही कितना टेम्टिंग लग रहा है खाने में और भी स्वादिस लगता ह तो यह यहां पे हमारी डिलिशस सी दही वाली बैंगन जो है आप सर्व करने के लिए रेडी है आप इसे पूड़ी और पराठो के साथ एंजॉय करिए सिंपल रोटी के साथ एंजॉय करिए दाला और चावल के साथ एंजॉय करिए किसी के साथ यह काफी अमेजिंग लगत तो इसी तरह की चटपटी और डिलीशेस रस्पी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आन कर लीजेगा, जिसे जैसे मैं कोई वीडियो अप्लोड करू, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, थैंक्स वर वच्चिंग